हेलो गाइस, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं AKTU 2013, 14, 16, 17, 18, 20, 21 में पूछे गए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि लगभग हर बार ये पूछा जाता है। अगर आप बात करो सेशनल एग्जाम्स की तो आपके सेशनल एग्जाम्स में तो ये क्वेश्चन मस्ट रहता है, आएगा ही आएगा, तो इसको अच्छे से समझ लेना है। क्वेश्चन क्या है हमारा, give V I characteristic curve of diode, also give Shockley's diode equation. Shockley's की स्पेलिंग गलत हो तो I am sorry. And basically ये डायोड इक्वेशन भी आपको देनी है। Give the difference between practical and ideal diode, ठीक है, यानी डिफरेंस बताना है आपको प्रैक्टिकल डायोड और ideal diode में। उसके नीचे लिखा हुआ है difference between avalanche and zener diode, short video link in description box. देखो एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको वीआई कैरेक्टरिस्टिक कर्व पूछता है तो 90% टाइम्स avalanche और zener diode में डिफरेंस पूछता है, या फिर avalanche और zener diode में आपको सेपरेटली भी डिफरेंस पूछा जा सकता है। तो इसका मैंने short video बना रखा है ऑलरेडी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जाके देख लेना, इजी है, समझ में आ जाएगा। उसके बाद अगर अभी हम बात करें कि वीआई कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है, तो उससे पहले देख लेते हैं शॉकलेस डायोड इक्वेशन फटाफट की क्या होता है। तो जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, Shockley's diode equation, ID is equals to IS E to the power VD upon eta VT minus one. मतलब आईडी का क्या कहता है यहाँ पे, ये फॉरवर्ड करंट के लिए रिप्रेजेंट होता है, ठीक है, मतलब ये फॉरवर्ड करंट को रिप्रेजेंट करता है या फिर जिसको हम लोग डायोड करंट कहते हैं। ये हमारा रिवर्स सैचुरेशन करंट है IS. VD हमारा है फॉरवर्ड बायस वोल्टेज, यानी कि फॉरवर्ड करंट के टाइम क्या वोल्टेज था। ईटा है हमारा आईडीएलटी फैक्टर, ये डिफर करता है, सिलिकॉन में अलग होता है, जर्मेनियम में अलग होता है। I think silicon में 0.3 होता है और जर्मेनियम में 0.7। वैल्यूज अगर स्प्लिट हो तो कर लेना, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है किसका क्या होता है, बट ऐसा ही कुछ होता है दोनों में, ठीक है। वीटी क्या होता है, thermal voltage. Thermal voltage maximum 98% time आपको रूम टेम्परेचर के लिए ही पूछेगा, तो आपको ये चीज याद रखना है। 0.02586 वीटी की वैल्यू होती है रूम टेम्परेचर के लिए, ठीक है। ये वैल्यू याद रख लेना ताकि एग्जाम में क्विकली आप कर पाओ। सो बेसिकली इस पे से क्वेश्चन जो भी आते हैं न्यूमेरिकल, शॉर्ट न्यूमेरिकल्स होते हैं, 2 3 4 नंबर में आएगा, ठीक है। आइदर आपको आईडी पूछेगा या आईएस पूछेगा या फिर बहुत रेयर केस में आपसे वीडी पूछ लेगा, बाकी सब गिवन होगा, ठीक है। तो जो पूछा रहता है उसके अलावा बाकी सब कुछ क्वेश्चन में दिया रहता है। आप 2 से 3 क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लोगे तो आप आराम से डायोड इक्वेशन पे बेस्ड सारे न्यूमेरिकल कर सकते हो। ओके, सो अभी हम लोग बात करते हैं वीआई कैरेक्टरिस्टिक कर्व के बारे में। ये होता है हमारा वीआई कैरेक्टरिस्टिक कर्व। ग्राफ आपको ध्यान से समझ लेना है क्योंकि ये ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट ग्राफ है। इसी को हम लोग प्रैक्टिकल डायोड का भी ग्राफ कहते हैं, ठीक है। प्रैक्टिकल डायोड का ग्राफ इसी तरीके से बनता है। ideal diode का मैं अभी आपको दिखा दूंगा बाद में।
फिलहाल हम लोग बात करें इसकी, तो ये क्या है हमारा, सबसे पहले देखो ये एक पीएन जंक्शन डायोड का ग्राफ है। जब भी वो हमारा PN junction diode forward bias में होगा, ठीक है, मतलब डायोड का पीएन जंक्शन जब भी फॉरवर्ड बायस में होगा, फॉरवर्ड बायस यानी कि फॉरवर्ड बायस रीजन में, ठीक है, ये हमारा रिवर्स बायस रीजन है, ये हमारी रिवर्स सैचुरेशन करंट है, यहाँ पे वोल्टेज ब्रेकडाउन है, यहाँ पे कट इन वोल्टेज है, ये फॉरवर्ड बायस रीजन में बता चुका हूँ, ठीक है, ये फॉरवर्ड करंट है। ओके, सो जब फॉरवर्ड बायस रीजन में हमारा ग्राफ चलेगा तो एक्सपोनेंशियली मूव करेगा, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज क्या है, जब भी कट इन वोल्टेज अकर होगा, जहां पे भी कट इन वोल्टेज अकर होगा वहां से रैपिड इंक्रीज होगा हमारा फॉरवर्ड करंट, ठीक। ये दो चीजें याद रखनी है फॉरवर्ड बायस रीजन में। इसके बाद रिवर्स बायस रीजन की अगर बात करें तो जब PN junction diode reverse bias condition में होता है, ठीक है, तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो रिवर्स सैचुरेशन करंट फ्लो करती है रिवर्स डायरेक्शन में, और इसी के साथ जब भी हमारा वोल्टेज ब्रेकडाउन अकर होता है, ठीक है, जब वोल्टेज ब्रेकडाउन अकर होता है तो उसका मतलब होता है कि पीएन जंक्शन यहाँ से ब्रेक हो गया है, और पीएन जंक्शन ब्रेक हो गया या डैमेज हो गया है तो उसका मतलब ये होता है कि वहां से रिवर्स सैचुरेशन करंट में बहुत ही रैपिड इंक्रीज आता है, ठीक है, बहुत ही हाई इंक्रीज आता है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम में लिखने के लिए कि वोल्टेज ब्रेकडाउन पॉइंट पे क्या होता है, वहां पे हमारा पीएन जंक्शन जो है वो डैमेज हो जाता है और वहां से रिवर्स सैचुरेशन करंट बहुत हाईली इंक्रीज कर जाती है, ठीक है। अब हाईली इंक्रीज करेगी तो ऑफकोर्स रिवर्स डायरेक्शन में इंक्रीज करेगी, ठीक है। और एक लास्ट और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, reverse saturation current is doubled with every 10 degree Celsius rise in temperature, यानी कि हर 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के इंक्रीज होने पर रिवर्स सैचुरेशन करंट क्या होती है, डबल होती जाती है, ठीक है। सो, यही कुछ पॉइंट्स इससे रिलेटेड यहाँ पे लिखे हुए हैं जो मैंने आपको ग्राफ दिखा के एक्सप्लेन कर दिए हैं। लिखना कैसे है वो आप लोग देख लो, बाकी रीड करना हो आप लोग एक बार रीड कर सकते हो। इसके बाद हम लोग बात करेंगे ideal diode की। सो, बेसिकली अगर बात करें आइडियल का मतलब क्या होता है, आइडियल का मतलब होता है कि बिना किसी इनपुट के वो इन्फिनाइट टाइम्स तक आउटपुट जनरेट कर सकती है। कोई भी चीज अगर आइडियल है तो इसका मतलब वो बिना इनपुट के एक इन्फिनाइट टाइम तक आपको आउटपुट जनरेट करके देगा, वो भी बेस्ट आउटपुट, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर इस ग्राफ के या फिर इस सब्जेक्ट के अलग मैं बात करूं, अगर कोई बल्ब है जिसको हम आइडियल कह रहे हैं तो इसका मतलब है कि वो जीरो वोल्ट पे भी जलेगा, ठीक है, और एक इन्फिनाइट टाइम तक वो जलता रहेगा बल्ब, वो बल्ब बंद नहीं होगा, अपनी फुल कैपेसिटी से वो जलता रहेगा, तो उसको हम लोग आइडियल बल्ब कहेंगे। सेम उसी तरीके से जब ideal diode की बात करते हैं तो उसका ग्राफ कुछ इस तरीके से बनता है। ये ग्राफ क्या रिप्रेजेंट करता है, ये ग्राफ रिप्रेजेंट करता है कि फॉरवर्ड बायस रीजन में ये परफेक्ट कंडक्टर की तरह काम करेगा क्यों काम करेगा? क्योंकि फॉरवर्ड बायस रीजन में आप देख सकते हो करंट मैक्सिमम है और वोल्टेज क्या है? मिनिमम, यानी ज़ीरो वोल्ट पे भी मैक्सिमम करंट, यानी ज़ीरो वोल्ट इनपुट देने पे भी मैक्सिमम करंट फ्लो हो रही है उसमें से, ठीक है, जितनी ज्यादा हो सकती है उतनी ज्यादा। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे रेजिस्टेंस क्या है हमारा? जीरो। रेजिस्टेंस जीरो होगा तभी करंट मैक्सिमम होगी। तो वर्टिकल लाइन पे क्या होता है? करंट हमारा, रेजिस्टेंस हमारा जीरो होता है और करंट हमारी मैक्सिमम होती है, इसलिए परफेक्ट कंडक्टर की तरह बिहेव करता है हमारा डायोड, ठीक है। और जब हम बात करेंगे रिवर्स बायस रीजन की, तो रिवर्स बायस में जब भी जाएगा तो क्या होगा? करंट हमारा जीरो होगा और वोल्टेज हमारा मैक्सिमम, यानी कि हम कितना भी वोल्टेज देते जाएं करंट पॉइंट वन डेसिमल से भी इंक्रीज नहीं करेगी, वो एकदम परफेक्ट इंसुलेटर की तरह वर्क करेगा। यानी कि हॉरिजॉन्टल लाइन क्या रिप्रेजेंट कर रही है? ये रिप्रेजेंट कर रही है कि यहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस जो है, जो है वो इन्फिनाइट है, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा ideal diode, यही चीज लिखा भी हुआ है यहाँ पे। Okay, so this was all for today's video. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना एंड playlist विजिट कर लेना। playlist में काफ़ी सारे हम लोगों ने प्रीवियस ईयर के AKTU questions already discuss कर रखे हैं। So all the very best for the exams. Thank you so much for watching the video.